नमस्कार, TV9 Uttar Pradesh Uttarakhand में आपका स्वागत है और मैं हूं कार्तिकेय शर्मा। और जी हां, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के चुनावों की। और उत्तर प्रदेश चुनाव में हर पार्टी अपने अपने जिसे कह सकते हैं आइडियोलॉजिकल प्लैंक पे चुनाव लड़ रही है। जैसे समाजवादी पार्टी पिछड़े पे है, रालोद जाट वाले मुद्दे पे है, भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व के मुद्दे पे, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने महिलाओं का मुद्दा उठाया। उन्होंने बोला है कि महिलाओं का जो कैंडिडेचर है उस पर हम चुनाव लड़ेंगे। और मेरे साथ इस पर बात करने के लिए जो कांग्रेस पार्टी की प्रत्याशी हैं संभल से निदा अहमद, वो मौजूद हैं। निदा अहमद का मुझे ज़्यादा लंबा परिचय देने की ज़रूरत नहीं है, खुद पत्रकार रही हैं, टीवी चैनल्स में काम किया है, मेरे कैमरे में अब वो हैं मेरे साथ, लेकिन वो दूसरी तरफ बैठी हैं। ज़्यादातर वक्त उन्होंने जहां मैं बैठा हूं वहां बिताया है। तो निदा, सबसे पहला सवाल तो आपसे मैं यही पूछाऊंगा कि कैमरे की दूसरी तरफ बैठे हुए कैसा लग रहा है?
<laughs> Thank you so much sir. और आपको तो मैं हमेशा से फॉलो करती रही हूँ, बहुत कुछ आपसे मैंने सीखा है राजनीति में। और आप हमेशा जब भी कुछ बात होती थी मुझे तो मैं आप लोगों के पास जाकर आप लोगों की पोस्ट देखकर बहुत कुछ उससे सीखती थी। आप सब लोगों ने मुझे जो अनुभव दिया है और उसी अनुभव के साथ आज मैं यहाँ पर बैठी हूँ। लेकिन जब मैं वहां बैठती थी जहां आप बैठे हैं तो तब भी मेरी भूमिका वही रहती थी कि मैं तब भी सवाल पूछती थी। तब फर्क इतना होता था कि मैं गेस्ट से, जो मेहमान आते थे डिबेट में, उनसे सवाल पूछती थी। और और अब जब मैं फील्ड में उतरी हूँ, राजनीति के क्षेत्र में मैंने कदम रखा है, तो सवाल मैं अभी भी पूछ रही हूँ। मेरी भूमिका जरूर बदल गई है, लेकिन जो जिम्मेदारी है वो मैं अभी भी वैसे ही निभा रही हूँ।
निदा, आप पत्रकार रही हैं, आप आपने पॉलिटिक्स कवर की है, आपने इलेक्शंस कवर किए हैं, तो मेरे मन में यही सवाल आया जब मुझे पता लगा कि आपसे बातचीत होगी, आपने कांग्रेस पार्टी क्यों चुनी? अगर आप उत्तर प्रदेश में देखें तो इस वक्त कांग्रेस पार्टी सबसे कमज़ोर है जहां तक संगठन और जो उनका वोट शेयर है कांग्रेस पार्टी का 2019, 17 और जो 2014 में उनको मिला लोकसभा, विधानसभा और फिर दो लोकसभा में, तो फिर ये ख्याल कब आया पार्टी ज्वाइन करने का और कांग्रेस पार्टी ही क्यों ज्वाइन करने का आपने फैसला किया?
इसके पीछे सबसे बड़ा जो रीजन है सर वो ये रहा है कि कांग्रेस पार्टी की विचारधारा, प्रियंका दीदी की विचारधारा, और सबसे बड़ी बात ये कि लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ। आपने भी अभी तक कई इलेक्शंस कवर किए हैं और कई पार्टियों को आपने देखा है, जब मैनिफेस्टो आता है, घोषणा पत्र उन लोगों का जारी होता है, तो जितनी भी बातें महिलाओं के लिए कही जाती हैं तो वो सब ये, ये उसके पीछे एक लाइन लिखी होती है कि अगर हमारी पार्टी सत्ता में आती है तब हम महिलाओं के लिए ऐसा करेंगे, अगर हमारी जीत दर्ज होती है तब हम महिलाओं के लिए ऐसा करेंगे। लेकिन कांग्रेस पार्टी एकमात्र ऐसी पार्टी जिसने ना हार की फिक्र की ना जीत की चिंता की। उसने अभी नतीजे पता भी नहीं कि फेवर में जाएंगे या नहीं जाएंगे, लेकिन बिना उसके ही महिलाओं की हिस्सेदारी जो है वो तय कर दी। जिस तरीके से महिलाओं को चालीस फीसदी टिकट दिया है, और न सिर्फ महिलाओं की बल्कि कांग्रेस पार्टी ने युवाओं की बात की, चालीस फीसदी की हिस्सेदारी युवाओं को भी टिकट दिया है। तो ऐसे में जो पार्टी आने से पहले ही महिलाओं को सोच रही है, महिलाओं के बारे में सोच रही है, मुझे सबसे अच्छी बात यही लगी थी, क्योंकि हमेशा से जब मैं एज ए न्यूज एंकर भी थी तब भी मैंने, मेरी कोशिश रहती थी, हालांकि मैं ख्याल सबका रखती थी, लेकिन कोशिश रहती थी कि अगर कोई लड़की, कोई महिला परेशान है या कुछ तो मैं उसकी परेशानी दूर कर सकूं। तो सबसे ज्यादा अच्छी बात मुझे यही लगी कि लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, और तमाम उन महिलाओं को मौका कांग्रेस पार्टी दे रही है जो किसी भी अन्याय का शिकार हुई है या फिर जो अपने क्षेत्र में इस काबिल है कि बाकी और महिलाओं के लिए भी वो मिसाल बन सकती है, तो क्यों ना ऐसी लड़कियों को, ऐसी महिलाओं को आगे लाया जाए। इस चीज ने मुझे सबसे ज्यादा प्रभावित किया।
निदा, मुझे एक चीज़ बताइए, जब आप आ, आ, महिलाओं की बात जब आती है तो आपको याद होगा कि जब विमेन रिजर्वेशन बिल, जब सोनिया गांधी ने कहा था कि हम इसे पास कराएंगे, पारित कराएंगे, यूपीए टू की बात है, तो कितना हंगामा हुआ था राज्यसभा में। और जो भी पार्टी जिनको हम कहते हैं मंडल पॉलिटिशियंस, जो पिछड़ा अति पिछड़ा की राजनीति करते हैं उत्तर भारत में, उन्होंने इसको लेके काफ़ी उत्पात मचाया था, बाकायदा मार्शल्स को लगाना पड़ा था। और उससे एक चीज़ साफ हुई थी कि देश में जेंडर पे किताबें लिखी जा सकती हैं, बात की जा सकती है, चर्चा हो सकती है, लेकिन जो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स होती है, ज़मीनी राजनीति होती है, उस पर दोनों जो आ, महिला पॉलिटिशियन हैं और जो पुरुष पॉलिटिशियन हैं वो एक हो जाते हैं। कहने का मतलब है जाति की जब बात आती है तो महिला पुरुष एक साथ खड़े मिलते हैं। तो उसमें कितनी कारगर होगी ये जो आप महिला पॉलिटिक्स की आप बात कर रही थी अभी कुछ देर पहले?
सर, आप भी अच्छे से जानते हैं कि जाति ही एक ऐसी चीज है जो कभी जाती नहीं, तो हमें जाति से ऊपर उठकर काम करना होगा, हमें मजहब बिरादरी सबसे ऊपर उठकर काम करना होगा, क्योंकि जाति जाति नहीं, और इस चक्कर में जाति फैक्टर जब लोग बनाने में आ जाते हैं या फिर जाति फैक्टर की तरफ ज्यादा ध्यान चला जाता है तो असल मुद्दे जो होते हैं वो आप भी कई बार उठाते हैं, मैंने भी कई बार उठाते हैं, उससे ध्यान जो है वो आम जनता का भटक जाता है और अवाम जो है वो बजाय अपने मुद्दे उठाने की तरफ या उनकी तरफ ज्यादा फोकस होना चाहिए या फिर अपने मुद्दों को लेकर सवाल उठाने चाहिए, इन बातों से बहुत दूर तमाम पार्टियां उनको रखती हैं, क्योंकि जो विकास के मुद्दे हैं उससे अलग रखा जाता है, जो रोजगार के मुद्दे हैं उससे अलग रखा जाता है। तो तमाम पार्टियां ये बात अच्छे से जानती हैं कि जाति फैक्टर एक ऐसा फैक्टर है जिसे भुनाना बहुत आसान है, या फिर अगर मजहब की मैं बात करूं यहाँ पर तो हिंदू मुस्लिम एक ऐसा फैक्टर है जिसे बहुत अच्छी तरीके से तमाम पार्टियां भुना सकती हैं। लेकिन ऐसे में मेरी कोशिश जो है अपनी, अगर मैं अपनी पर्सनली बात करूं यहाँ पर, तो वो यही है, मैं जहां पर भी जा रही हूँ फील्ड में, जिस भी क्षेत्र में मैं जा रही हूँ, मैं लोगों से एक ही बात कह रही हूँ कि आप सब लोग मेरे अपने हैं। अगर मेरी विधानसभा क्षेत्र में कोई भी बंदा आता है तो मुझे फर्क नहीं पड़ता कि वो किस जाति का है, किस मजहब का है, सबसे पहले वो मेरी विधानसभा का है, मेरे संभल से आता है तो वो मेरा अपना है। और यही कोशिश मैं उन लोगों को दिखा रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर एक चीज और है, जहां पर मैं अभी बैठी हूँ तो यहाँ पर एक वोट बैंक जो है कई हिस्सों में बटा हुआ है सर। उसके पीछे रीजन ये है कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको ये यकीन है कि ये बीजेपी के सपोर्टर हैं तो ये हम इनके पास नहीं जाएंगे, या फिर ये एच फैक्टर है तो हम इनके पास नहीं जाएंगे, हम सिर्फ एम फैक्टर के पास जाएंगे। तो मेरी जो कोशिश है वो सबसे पहले तो एच फैक्टर और एम फैक्टर में जो फर्क, जो भेदभाव है उसको दूर करने की है। मैं तमाम उन लोगों के पास जा रही हूँ और मैं उनसे ये बात कह रही हूँ कि आप लोग मुझे जब तक अपना नहीं समझेंगे, जब तक अपनाएंगे नहीं, मैं आपको अपनी नहीं लगूंगी। तो इस बार बदलाव मुझे यहाँ पर करना है। बाकी आप संभल के मुद्दों पर आएंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पर कौन-कौन सी ऐसी जरूरतें हैं जो होनी बेहद जरूरी है।
तो चलिए संभल के मुद्दे पे सवाल पूछने से पहले एक प्रश्न और आपसे पूछ लेता हूं, फिर मैं आपसे पूछूंगा कि आप अपने मुझे मुद्दे बताइए संभल के क्या हैं, कि किन मुद्दों पे चुनाव लड़ रही हैं।
जी। जी। जी।
आपको चिंता नहीं होती आप पॉलिटिक्स में आई हैं आ, हाल फिलहाल, लेकिन इसी हाल फिलहाल में आपने खुद नोटिस किया होगा पहले पत्रकार की तरह और अब आप प्रत्याशी हैं कांग्रेस पार्टी की, जितने बड़े नेता हैं वो कांग्रेस पार्टी छोड़ रहे हैं। आरपीएन सिंह ने छोड़ दी, अनु टंडन, ललितेश पति त्रिपाठी, सलीम शेरवानी, मैं नाम ले सकता हूं, इमरान मसूद, ये सब वो नेता हैं जो चुनाव जीते हुए हैं। लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, इन लोगों का अपना अपना जिसे कह सकते हैं स्फेयर ऑफ इन्फ्लुएंस है, यानी अपने इलाके में दम रखते हैं, और ये सब छोड़ के चले गए।
लेकिन सर आपने जितने भी अभी नाम लिए, मैं भी दोबारा से लूंगी तो इंटरव्यू लंबा हो जाएगा, लेकिन इन सबके नाम के साथ आपको भी ये बात अच्छी, अच्छी तरह से पता है कि कांग्रेस पार्टी ने इन लोगों के चेहरे पे चुनाव नहीं लड़ा कहीं पर भी, या फिर कांग्रेस पार्टी जो है इन लोगों का चेहरा आगे करके अपनी बात नहीं रख रही है। कांग्रेस पार्टी जिन चेहरों के साथ आगे बढ़ रही है वो सब साथ में है। तो अगर ये लोग आ रहे हैं जा रहे हैं चुनावी मौसम में, आप भी बेहतर जानते हैं, मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है कि जिस वक्त चुनाव आते हैं तो राजनीति ऐसी ही गर्माती है कि कोई किसी दल का साथ छोड़ता है तो कोई किसी दल का साथ चुनता है, तो किसी के आने जाने से पार्टी पर फर्क नहीं पड़ता सर।
अच्छा बताइए संभल के मुद्दे क्या हैं, यहाँ आपकी प्रायोरिटी क्या है, क्या करेंगे अगर आप चुनाव जीत गई?
जी सर, सबसे पहले जो है मेरा मुद्दा विकास का है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ के जो लोग हैं वो पिछले 25 सालों से, मैं नाम किसी का नहीं लूंगी क्योंकि मेरी फाइट जो है उन लोगों से नहीं है, मेरी टक्कर जो है या मेरी जो फाइट है वो संभल के विकास को लेकर के है। तो सबसे बड़ी बात जो है वो यहाँ पर आपको हैरानी होगी कि यहाँ का जो रोडवेज है, जिससे अगर आप कभी आपको भी मौका मिले आने का और अगर आप आना चाहें दिल्ली से सीधा यहाँ संभल तो आप नहीं आ पाएंगे, या फिर मैं ही अगर संभल से दिल्ली जाना चाहूँ तो मैं नहीं जा पाऊंगी, क्योंकि जो रोडवेज है वो बहुत ज्यादा बदहाल स्थिति में है, बिल्डिंग बहुत ज्यादा जर्जर हो चुकी है। इसके अलावा जो कनेक्टिविटी है शहरों की वो 2 से 3 से ज्यादा कनेक्टिविटी नहीं है। इसके अलावा मेरा जो फोकस रहेगा वो यहाँ पर एजुकेशन में रहेगा, शिक्षा के क्षेत्र में रहेगा, क्योंकि यहाँ पर शिक्षा को लेकर अभी तक जो लोग रहे हैं सत्ता पर काबिज, किसी ने भी ध्यान नहीं दिया है। उसके पीछे बड़ी वजह यह है कि अगर वो संभल के लोगों को पढ़ा लिखा देंगे, अगर संभल के लोग शिक्षित हो जाएंगे तो सर उनसे सवाल करने लग जाएंगे, जो वो ये लोग कभी नहीं चाहेंगे कि उनसे कोई सवाल करे या उनसे उनका हक मांगे। तो एजुकेशन के क्षेत्र में सबसे बड़ी बात यह कि लड़कियों के लिए यहाँ पर कोई डिग्री कॉलेज नहीं है। मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं उनके लिए यहाँ पर डिग्री कॉलेज लेकर आऊं। उसके अलावा अगर मैं पढ़ाई के क्षेत्र में आगे बढ़ूं तो यहाँ पर जो छोटे छोटे कोर्सेज होते हैं ट्वेल्थ के बाद बच्चा कर सकता है, या फिर कोई भी डिप्लोमा उसके लिए सर यहाँ से 35 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, मुरादाबाद का रुख करना पड़ता है, दिल्ली का रुख करना पड़ता है, क्योंकि संभल में ये फैसिलिटी नहीं है, कोई लाइब्रेरी यहाँ पर नहीं है। इसके अलावा खेल मैदान की मैं बात करूं तो कोई बच्चा अगर स्पोर्ट्स में रुचि रखता है, खेलना चाहता है, खेलकूद में आगे अपना करियर बनाना चाहता है, तो यहाँ पर वो भी नहीं है। तो खेल मैदान एक मैं यहाँ पर चाहूंगी कि ऐसा हो कि जो बच्चे स्पोर्ट्स में रुचि रखते हैं या फिर उन्हें पता होना चाहिए कि हम खेल के मैदान में भी आगे बढ़ सकते हैं, वो मैं करना चाहूंगी। इसके अलावा जो यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा है वो है पानी की निकासी। आप जिस भी गली से गुजरेंगे, जिस भी मोहल्ले से गुजरेंगे, जिस भी चौराहे से गुजरेंगे, पानी की निकासी सबसे बड़ी समस्या है। उसके पीछे वजह यह है कि अगर छोटे मासूम बच्चे स्कूल जाते हैं तो वो भी खराब कपड़ों के साथ ही अंदर पहुंच पाते हैं। कोई मस्जिद जा रहा है, कोई मंदिर जा रहा है, तो वो भी अपने कपड़े खराब करके तब वो मंदिर मस्जिद पहुंच जा-, जाते हैं, जबकि आपको ही पता होगा मंदिर मस्जिद ऐसी जगह है जहां पर पाक कपड़ों के साथ, साफ कपड़ों के साथ जाया जाता है। लेकिन पानी की निकासी यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा है। तो मेरी कोशिश कुल मिलाकर के जो है वो ये, ये तो मैंने मुद्दे गिनाए आपको, लेकिन मेरी अपनी एक कोशिश कुल मिलाकर के जो मेरा कहने का सार है वो ये है कि ये है रहेगी कि मेरा संभल इस काबिल बन सके कि मेरे संभल के लोग अपनी किसी जरूरत के लिए बाहर ना जाएं, बल्कि बाहर का आदमी संभल कर रुख करे। उस दिन मैं समझूंगी कि हाँ, मैंने अपने संभल के लिए कुछ कर दिया।
निदा, एक चीज बताइए, आपने संभल कॉन्स्टिट्यूएंसी क्यों चुनी? आप, आपने ये फैसला चुनाव लड़ने का जो लिया है, यहीं से लड़ने का क्यों लिया?
इसीलिए सर सबसे पहले अगर मैं अपने लोगों की परेशानी दूर कर पाऊंगी तभी तो मैं दूसरे लोगों की भी समझ पाऊंगी और मुझे खुशी होगी, क्योंकि मैंने आपको भी पता है कि एज ए न्यूज एंकर अच्छा खासा करियर मेरा चल रहा था, तो नाम दौलत या शोहरत के लिए ये सब कुछ नहीं चुना है। मैं चाहती हूँ कि जब ऊपर वाले ने मेरे सामने ये मौका आया, मुझे ये मौका मिला, तो मैंने पल भर की देरी नहीं लगाई ये फैसला लेने में कि हाँ मैं जॉब से रिजाइन करके, क्योंकि अगर मुझे ये मौका मिल रहा है, क्योंकि वहाँ की जो जिंदगी मैं जी रही थी तो वो मैं सिर्फ अपने लिए जी रही थी, लेकिन अगर मुझे ये मौका मिला और मैं बाकी जितने भी अभी मुझे सुन रहे हैं उन सब लोगों से भी ये कहूंगी कि अगर कभी जिंदगी में ऐसा मौका मिले कि आप दूसरों के लिए कुछ कर सकते हैं, आप दूसरों के लिए जी सकते हैं, तो जरूर आगे आइएगा। तो बस यही वजह थी कि यहाँ पर मैं सब लोग को जानती हूँ, यहाँ की सारी परेशानियां मैं जानती हूँ और यहाँ की क्या-क्या मुद्दे हैं वो सब मैं जानती हूँ। तो पहले अगर मैं अपने ही लोगों की परेशानी मैं दूर करूंगी तभी मैं ये मॉडल आगे भी पेश कर सकती हूँ।
निदा, आप तो काफी आत्मविश्वास से भरपूर बातें कर रही हैं, लेकिन अगर आप कांग्रेस पार्टी को देखें तो कोई बड़ा नेता नजर नहीं आता। जैसे अगर आप देखें समाजवादी पार्टी, रालोद, बसपा, चाहे कुछ भी कह दीजिए, एक नेता है उत्तर प्रदेश का बड़ा, भारतीय जनता पार्टी में बहुत है। आपके कांग्रेस पार्टी में कौन बड़ा नेता है? मतलब ये बहुत सालों बाद मैं देख रहा हूँ कि एक जनरल सेक्रेटरी हैं जिन पे फोकस है, पर जो प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष है, जो एक्चुअली जिसे पहले कहते थे, ये तो बहुत पुरानी बात होगी, सीएम कैंडिडेट होंगे, वो तक एकदम लो प्रोफाइल है, कोई नेता ही नहीं दिखता, बड़ा नेता।
हाँ, सर उसके पीछे, उसके पीछे रीजन जो है वो ये है, देखिए मैं मतलब पहली बार ऐसा हो रहा है क्योंकि <laughs> आप मेरे आइडियल रहे हैं और मुझे इस टाइप के मैं जवाब दूं कि नहीं तो सोचना पड़ रहा है आपको जवाब देने लेकिन फिर भी मैं <laughs> नहीं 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 हाँ नहीं, जैसे मैं बाकी और इंटरव्यू कर रही हूँ उससे ही इंटरव्यू मेरा अलग जा रहा है थोड़ा।
नहीं, आप खुल के जवाब दीजिए, देखिए, मैं आपको कहीं रोक तो नहीं रहा हूँ ना, मैंने आपको एक बार भी टोका बीच में।
दरअसल उसके पीछे रीजन ये है सर, देखिए अगर अभी आपको ही पता है कोविड काल चल रहा है, हमारा देश इतनी बड़ी महामारी से जूझ रहा है, अगर अगर अभी वो लोग नहीं दिख रहे हैं तो सवाल ये हो रहा है कि वो लोग क्यों नहीं दिख रहे हैं। आपको ही पता है कि अगर वो लोग आएंगे यहाँ पर तो हमारी कोशिश जो है पूरी वो तमाम गाइडलाइंस को साथ लेकर चलने की है। मैं भी अपना कल नामांकन कराने गई तो मैंने कोशिश की कि ज्यादा से ज्यादा लोग ना जाएं, तो हमें इस चीज का भी ख्याल रखना है। अगर वही लोग अभी उतरेंगे सड़कों पर, भीड़ इकट्ठा करेंगे, उसी भीड़ के सामने वो फिर ये कहेंगे कि दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, बाकी जैसे तमाम पार्टियां कह रही है, तो सर फिर फायदा क्या होगा? और ऐसा नहीं है, संगठन पूरा मजबूत है, सब लोग साथ में है, सब लोग एक है।
और आपसे आखिरी सवाल, वैसे बहुत सारे पत्रकारों ने अपनी किस्मत आजमाई है पॉलिटिक्स में, आप पहली नहीं है, चाहे वो एमजे अकबर हो पहले कांग्रेस में, फिर भारतीय जनता पार्टी, बहुत सारे पत्रकार आए गए, लेकिन कोई पॉलिटिक्स में पत्रकार लंबा नहीं टिका है। मतलब मुझे याद नहीं आता जिसने 20 साल की पारी खेल ली हो और या लंबी पारी खेल ली हो फिर भी पॉलिटिक्स से रिटायर हो। तो आप इतनी क्यों कॉन्फिडेंट हैं कि आपकी दूसरी पारी इतनी लंबी होगी बतौर नेता?
इसलिए सर ये ये जो ये जो कॉन्फिडेंस है ना और ये जो भरोसा है जो आप मेरे चेहरे पर भी देख पा रहे हैं, वो इसलिए नहीं है कि मैं पॉलिटिक्स करने आई हूँ या मैं राजनीति करने आई हूँ, क्योंकि मेरा मकसद राजनीति करना नहीं है। मेरा मकसद है लोगों की खिदमत करना। तो नतीजे चाहे जो भी हो, मैं यहीं रहूंगी और यहीं से आवाज उठाऊंगी। मैं हारूं या जीतूं उसकी फिक्र मुझे नहीं है, इसलिए कॉन्फिडेंस है मेरे चेहरे पर। लेकिन इतना तय है सर कि जाते जाते जब तक इलेक्शन आएगा और इलेक्शन जाएगा, सिर्फ इलेक्शन की बात कर रही हूँ मैं, इलेक्शन जाते जाते मैं इतना जरूर कर दूंगी कि यहाँ के लोगों को आवाज उठाने सिखा दूंगी, यहाँ के लोगों को बता दूंगी कि आपको अपने हक के लिए लड़ना चाहिए, ये आपका अधिकार है, क्योंकि आपका एक वोट इतना कीमती है और कितना कीमती है इसकी ताकत मैं सब लोगों को पहचानवा दूंगी। मेरी कोशिश है सर, मैं हारूं या जीतूं मुझे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं अपने लोगों को लड़ना सिखाना चाहती हूँ, मैं अपने लोगों को उनकी आवाज उठाना सिखाना चाहती हूँ, मैं अपने लोगों को बताना चाहती हूँ कि जब तक आप बदलाव करेंगे नहीं तो कुछ बदलेगा नहीं, और अगर कुछ बदलना है तो बदलाव बेहद जरूरी है।
निदा, वैसे मैंने तो आखिरी सवाल बोला था, लेकिन मैं ज़रूर पूछना चाहूँगा क्योंकि जब <clears throat> आजकल हमारी पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा पोलराइज है हिंदू मुसलमान में, और आपने टिकट उस वक्त लिया और उस जगह से लड़ रही हैं जहाँ पॉलिटिक्स पूरी पूरी पोलराइज है, आप भी मुस्लिम बाहुल्य इलाके से चुनाव लड़ रही हैं, आपको लगता है कि मुसलमान वोट कांग्रेस को वोट देगा जब लड़ाई आर पार की हो गई है? आपको नहीं लगता है कि जिसे कहते हैं अंग्रेजी में लॉक स्टॉक एंड बैरल, उठ के पूरा समाजवादी पार्टी चला जाएगा जब उसको लग रहा है कि अगर सत्ता में भागीदारी चाहिए तो सपा को जिताना पड़ेगा?
नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जहाँ पर अभी यहाँ पर बैठी हूँ और मैं जब तक मैं जब फील्ड में जा रही हूँ, मैं गाँव देहात क्षेत्रों में जा रही हूँ, तो आप यकीन मानना कि लोग जिस तरीके से स्वागत कर रहे हैं मेरा, कुछ चीजें ऐसी हैं जो शायद मैं यहाँ पर ऑफिशियली बोल भी नहीं सकती हूँ, और मैं इतना लोगों का प्यार, इतना समर्थन देख रही हूँ।
अनऑफिशियली बोल दीजिए।
<laughs> फोन पे बात करूंगी उसके लिए।
ठीक
तो सर लोगों का इतना प्यार, इतना समर्थन मुझे मिल रहा है, तो वाकई में मुझे भी लग रहा है कि नहीं, कांग्रेस पार्टी को लोग कितना पसंद करते हैं। और कांग्रेस पार्टी के लिए लोग, आप ये यकीन मानिए कि अभी भी मैं फील्ड में थी यहाँ सर, और अभी भी लगातार मेरे मोबाइल फोन जो है बज रहे हैं, सिर्फ इतना ही सुन के कि हाँ इस बार कांग्रेस पार्टी ने अपने प्रत्याशी संभल सीट से उतारा है, लोग इसी बात से इतना खुश हैं। तो ऐसा नहीं है, बहुत समर्थन, बहुत सपोर्ट, बहुत प्यार मुझे मिल रहा है और मुझे यकीन है कि ये जो प्यार, ये जो सपोर्ट, ये जो समर्थन मुझे मिल रहा है, ये इंशाअल्लाह चौदह फरवरी को वोट में भी तब्दील होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया TV9 Uttar Pradesh Uttarakhand से बात कर लेने निदा, जिसे कहते हैं कि आपने सीट चुनी है और कांग्रेस पार्टी ने पॉलिटिक्स के लिए एक नया प्लैंक चुना है। देखते हैं ये आ, कितना कारगर होता है, क्योंकि आपके लिए भी एक एक नई जर्नी है, एक नया सफ़र है, क्योंकि आपने भी अपना प्रोफेशनल स्फेयर शिफ्ट किया। तो मैं बात कर रहा था आ, निदा अहमद से, जो कांग्रेस की संभल से प्रत्याशी हैं, और ऐसी तमाम महिलाएं हैं जिनको सीट मिली है, क्योंकि कांग्रेस ने इस बार चुनाव का जो प्लैंक है वो महिला ओरिएंटेड यूपी में रखा है, बाकी जगह अभी नहीं, केवल यूपी में रख रहा है। और इससे पता चल जाएगा कि 2010 के बाद 2022, 2022 में ही चुनाव, 12 साल में ये जो महिला पॉलिटिक्स है वो कहाँ पहुंची है। क्योंकि मैं इस चीज़ को बार-बार आज मैं कह रहा हूँ कि मैंने वो दिन देखा था राज्यसभा के सामने जब बाकायदा फोर्स का इस्तेमाल करना पड़ा था महिला आरक्षण बिल पास कराने के लिए, और देखा था कि किस तरीके से जो जेंडर की बात, जो महिला की बात, या जिसे कहते हैं विमेन एम्पावरमेंट की, सशक्तिकरण की बात, वो सिर्फ किताबों, कॉलेज, स्कूल, सेमिनार हॉल्स में सीमित है। लेकिन जब बात आती है कि उनको पर से एक ब्लॉक के हिसाब से आरक्षण मिले, तो चीज़ें जातियों के खांचे में बंट जाती हैं। तो आप देख रहे थे हमारा खास साक्षात्कार जो संभल से कैंडिडेट है निदा अहमद के साथ। प्रदेश की बाकी सब खबरों के लिए आप देखते रहिए TV9 Uttar Pradesh.